यह चोटा है अब यह वार बड़ी बड़ी मुच्छे रखता है क्या साथ दिखते हैं अपना सौख है यह मुच्छे रखता है हैलो दोस्तो गुद मानिंग आज हम सुबा सुबा आज वाक करने निकले हैं और यह मेरे साथ है भोलो हाई गाईस कैसे है आप सब लोग मैं डेली वीडियो डालना चाहता हूं पर डालना ही पाता क्या करो क्या बंदा क्या करेगा अकिला बंदा काम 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 पूरे दिन काम रहता है इसलिए प्री नहीं रहता आज हम सुबा सुबा वाक करने निकले हैं आज हाई वे पर चलते चलते जा रहे हैं कि वीडियो अच्छा नहीं रहा क्या कर देखो यह पीछे गाड़ी आ रही है कि अभी तो नहाएं भी नहीं है कि वीडियोिस रखने कारे फ्री क मैंन हुआ विडियो बनाले हैं बंदिर क्या क्रेज़े बनना है यार और ये अभी है नेशनल हाइवे पर पहुंच चुके है आगा के लिए अभी है ये वह नहीं देखा है कि इतना बड़ा है अधिक पासमाले इस दर किस्टना काथ्यावारे धाबा है जैसे भी प्यम्पो पड़ा हुआ है देखो दूर दूर तक कई एक प्यम्पो बगेरा कुछ दिख नहीं रहा है सुबा सुबा ये पूरे दिन बाल खुजालता रहता है करें बार क्रेसे बंदा है रहे तो कि पिछ अभी एक गाड़ी आ रहे है यह बंदा सामने रॉंग साइट पर पीक अप लेकर आ गया है तो यह से लोगों से बच्छ यह इसे लोगों से बच्के रहे नहीं तो आपको उड़ा देंगे इसलिए ध्यान रखे यहां पर लोकल पब्लिक कहीं भी आजाती है बीच में यह देखो पूरा रोड उपर लगा के रखा है केमरा लगाया हुआ है यह देखो नेशनल हाइवे नंबर 56 फिप्टी सिक्स इस ट्व यूनिटी के नजदीक का एट यहां सब होटल है यह बहुत बड़ा होटल बनाया हुआ है सामने वो बाड देख लाए है वो एरो प्लान रेस्तरान के बाड लगाया हुआ है प्लैन के अंदर रेस्ट्राइन बनाया हुआ है यह क्या है सड़क के बीच में वायर प्रमक फूडवे बहुत बड़े हमाटन लगाया हुए देखो और यह आगे रेल में फाटा के सुबह सुबह चलने निकलने का मजा ही कुछ और है यह देखो और अरोप्लान रेस्ट्राइन गुजरत की फर्स्ट अरोप्लान रेस्ट्राइन करें दो बाइए यह दो प्रमक फूडवे रेस्ट्राइन के नहीं देखो कुछ है यह साम चल रहा है अभी रेल्वेर ट्रॉस लाइन के अंदर देख पहुंच चुके है यहां से करीवाद 120 की स्पीर से ट्रेन गुजरती है यह देखो सुबा का नजरा ही कुछ और दिखता है सूरज भी निकल चुका है कि इतना अच्छा मौस हम देख रहा है यह आगे बड़ा सा टेम्पो खाख रहा है यह रास्ता एक डूंगर को चीरते हुए बनाया गया है देखो यह इस तरफ मंदिर है और उस तरफ भी मंदिर है लेकिन बीज में से काट के बनाया गया है रास्ता जलान वादिरा कम करने के लिए यह यह बनाया गया है देखो यह कितना उच्छा था इसको कम कर दिया है चीर के कर देखो कितना सारपकर का बनाया हुआ है आसपास दूंगर है और बीच में रास्ता है यहां से हमारा काम दजिक पड़ता है और हम हाँ भी घर जा रहे हैं चलते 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 हैं तो फाइनली दोस्तों हम हमारे गाम के स्टेशन पर पहुंच चुके हैं यह देखो यह बाड लगाया हुआ है मेरे गाम का नाम है यह कि बहुत गाड़ी आ रहे हैं रास्ता है कि बहुत डर लग रहा है स्पीड में ही गाड़ी आती है दोस्तों आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और शेयर भी करें हम जैसे छोटे क्रियत और कोई सपट नहीं करदा लेकिन आप सपट किजिए पलच जाएगा ना तबी मजाएगा भी बड़ा फक्राइब यह हमारे गाउं के पास मंदिर है यह कितना बड़ा ग्याट लगाया हुआ है ग्याट बनाया है तकनिक से बनाया हुआ है कि देखो मंदिर का बड़ यहां पर लगाया हुआ है यहां पर स्वापिंग सेंटर बनाया गया है यह किसी ने हमारे गाउं का छोटा बड़ को तोड़ दिया है कि देखो है हमारा गाम भी तेरे देर ड्यावलप हो रहा है कि देखो है यह हमारा गाम भी परिवन एक किलोमेटर दूर है अब स्टेशन से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो अगर आप नए है तो सेर सब्सक्राइब और लाइक जरू करो बोलना भोलो चैनल को सब्सक्राइब करने को बोल कर देगा क्या वीडियो हम अच्छे नहीं बनाते आपको मज़ा ना आया हो तो कॉमेंट बाक्स में बताना अगर वीडियो पसंद आया हो तो सब्सक्राइब कर लो चैनल को और कॉमेंट बाक्स में कुछ कॉमेंट लिक के बताओ हां किया हम कैसा वीडियो बना है अब बहुत दूर है काम सुबह का मौसम थंडा लग रहा है अब गर्मियों का मौसम चल रहा है लेकिन सुबह का मौसम थंडा है रहता है कि दूखाने लगाई रहे हैं यह सुबह सुबह बयांट का ड्रम बजा रहा है कि अधर यह क्या रहे क्या कर रहा है तो ड्यांट में चला जाएक बजाने को कि अधर निकल रहा है कि मंदिर के उपर जाने के लिए सीड़िया बनाई हुई है देखो कि इतना उचा मंदिर है यहां पर बहुत प्यामस मंदिर है यह देखो यहां पर दो मंदिर बनाए हुए इतने छोटे बच्ची ट्याक्टर भी चलाती है कि अधर दोस्तों हम गाव में पहुंच चुके हैं अभी घर पहुंचने वाले हैं तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए बाई यह हैं आग दो तक के लिए झाले जड़ sound